राय बुरेली में सरेनी थाना शेतर के इंतरगते इकाउं में उस वक्त हड़कम मच गया जब अचानक संदिग्द परस्तितियों में लगी भयंकर आग की लप्टों ने 11 आशियानों को अपनी चपेट में ले लिया और जला कर खाक कर दिया मामला सरेनी थाना शेतर के सुकरू के पुर्वा गाव का है जानकारी के अनुसार लोगों के आशियानों में अचानक आग लग गई जिसकी सूचना स्थान्ये लोगों ने पुलिस को दी सुचना के बाद पुलिस और फाइर ब्रिगेट की टीम ने मोके पर पहुँचकर आग पर काबू पाया लोगों ने बताया कि आग किन कारणों से लगी है अभी इसका पता नहीं चल पाया है आग लगने से ग्रामिनों को लाखों का नुकसान हो गया है मोके पर पहुची लेकपाल अमर सिंग्चोहान ने बताया कि पीडितों की नुकसान की रिपोर्ट बना कर तैसिल प्रशासन को देंगे और हर संभव मदद करवाई जाएगी उन्हेंने बताया कि पीडितों को गेहूं चावल की ववस्था काटे दार से कराई जा रही है वहीं सरेनी कोतवाल अजीद कुमार विद्यार्टी ने बताया कि सबकी मदद से आग में काबू पाया गया है अगनी पिडितो कोस रक्षित निकाल लिया गया है राय बरेली से सवदाता सुधीर अगनी होतरी की रिपोर्ट लगब पान छेलों मकान के अंदर जे इंको सबुसल बाहर निकाला गया इसी प्रकार की जनहां नहीं है आपको आगे बढ़ते हुए रोका गया और आपको पूर्णी रुप से बुजाया गया है आग लगने कारण बितुक साइट असर कि बताया गया नुक्चान अन्मानित क कि बाहर इसी प्रका गया गया बाल इcन को खिक हुए हमारे चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घंने बाद